पहले तो सभी साथियों के लिए मेरा प्यार भरा नमस्कार। और आज की वीडियो में साथियों हम लोग डिस्कस करेंगे नाउन एंड केसेस पर आधारित जो भी हमारी प्रॉब्लम्स दी जाती हैं एग्जाम में उनके लिए। इस पर एक वीडियो हम बना भी चुके हैं, यानी कि पहला practice सेट हम लोग कल डिस्कस कर चुके हैं। आज नाउन एंड केसेस पर ही दूसरा practice सेट है जिसमें मैंने तुमने बताया था कि 1 से लेकर के 51 क्वेश्चंस हमने उठाए हैं, जिसमें 25 तक डिस्कस हो चुके हैं। आज 26 से लेकर के और 51 तक डिस्कस करेंगे। बात इतनी समझ आ गई। अगर पहले वाली वीडियो आप लोगों ने नहीं देखी है तो एक बार यार जरूर देखिएगा, मजा आएगा, उसमें सीखने को भी मिलेगा, क्योंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है। चलो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले ही हमारा आ गया 25 नंबर, तो हम कल बता चुके थे। हम 26 से बात करेंगे कि 26 नंबर पे क्या है। देखो अगर हम 26 नंबर की बात करते हैं तो यहां पर एक बार अच्छे से देख लीजिएगा। बोले a friend of my wife, तो ये इसका मैंने एक तरीका बताया था। अगर साथियों कहीं पर भी देखो इसका एक पैटर्न होता है, अगर कहीं पर आर्टिकल ए लगा हुआ हो, इसके बाद में बेटा एक नाउन रखा हुआ हो, देखिए ध्यान से, और फिर कोई प्रीपोजिशन ऑफ लगा हो और इसके बाद एक नाउन और दे रखा हो, तो ए वाला जो ऑफ होता है वो सिलेक्शन बताता है। तो सिलेक्शन बताने के लिए हमको क्या करना होता है, लास्ट वाले नाउन के साथ अपोस्ट्रोफी एस लगाना पड़ता है। देखो पैटर्न तो हमें पूरा मिल गया। यहाँ पे देखिए ए लगा है, ध्यान से देखिएगा खुद में यहाँ पर ए लगा है, इसके बाद में फ्रेंड यानी कि एक नाउन आ गया, फिर ये प्रेपोजिशन है, इसके बाद में पजेसिव एडजेक्टिव और इसके बाद ये फिर से एक नाउन आ गया। ऐसी कंडीशन में मैंने बताया आप क्या करोगे, लास्ट वाले नाउन के साथ अपोस्ट्रोफी एस लगाओगे। क्यों लगाओगे? तो यहां पर पहले तो मैं एरर बता दूं, ये अगर मान लो ये बोलता आखिर ऐसा हमने क्यों किया, पहले इसके पीछे का लॉजिक भी समझते चलो भाई। लॉजिक की अगर हम बात करें तो यहाँ पे है मेरी पत्नी का एक दोस्त केम आया टू मी, मेरे पास स्टडी कल, आई आस्क मी, और मुझसे फॉर सम मनी, कुछ पैसा मांगा। ठीक है भाई, देखो इसका मतलब मेरी पत्नी का एक दोस्त नहीं, यहां पर मीनिंग आ रहा है कि मेरी पत्नी है, मेरी वाइफ है, उनके दोस्तों में से एक दोस्त, क्योंकि ये ऑफ क्या सेंस देता है, सिलेक्शन का सेंस देता है, तो इसीलिए यहां पर अपोस्ट्रोफी एस हमको लगाना पड़ेगा। मतलब ये हुआ, अगर मैं आपको और अच्छे सरल से समझाएं, जैसे मैंने कहा <clears throat> The picture of Sita, a picture of Sita. तो एक सेंटेंस मैंने लिखा, मान लो आपको समझाने के लिए, a picture of Sita, a picture of Sita. तो यहां पर इसका हिंदी मीनिंग ये हुआ कि सीता की एक तस्वीर। बट अगर हम इसी बात को ऐसे लिखें, अगर हम साथियों इसी बात को ऐसे लिखें, a picture of Sita's, a picture of Sita's, तो इसका जो हिंदी मीनिंग होगा कि सीता की कई सारी तस्वीरों में से एक, सीता के पास जो तस्वीरें हैं उनमें से एक। क्या मतलब हुआ कि सीता के पास जो तस्वीरें हैं, उनमें से एक, उनमें से। बोलो इतनी बात हमको समझ में आ गई? कोई कंफ्यूजन यहां तक? मुझे नहीं लगता दोस्तों कोई कंफ्यूजन होगा। तो ये ऑफ किसका, सिलेक्शन का बताएगा, तो हमें इसीलिए लास्ट वाले में अपोस्ट्रोफी एस। बाकी सब चीजें अगर भूल जाओ तो आपको ये पैटर्न याद बनाए रखना है। अगर इस तरीके का पैटर्न हो तो लास्ट वाले नाउन के साथ हम अपोस्ट्रोफी एस लगाते हैं। ठीक, सेकेंड पॉइंट देखो। अगला उन्होंने कहा unfortunately for me the root cause of my frustration lies in the government's dubious policy. भाई ये डूबियस का मतलब होता है संदिग्ध, जो नीतियां नहीं होती हैं, संदिग्ध, संदिग्ध नीतियां होती हैं, डाउटफुल। तो डाउटफुल को ही, डाउटफुल पॉलिसीज को ही हम डूबियस कहते हैं। क्या कहते हैं? डूबियस कहते हैं साथियों। अब देखो ये क्या लिखा है, गवर्नमेंट्स डूबियस पॉलिसी। ये गवर्नमेंट है, एक नाउन ये हो गया, एक नाउन ये हो गया, ठीक है। तो इन दोनों नाउन के बीच में जो पोजीशन ऑनरशिप बताना है वो अपोस्ट्रोफी एस लगा करके बताएंगे, ठीक है। गवर्नमेंट्स पॉलिसी, ठीक है, ध्यान बनाए रखना। क्या होगा आपका? गवर्नमेंट्स डूबियस पॉलिसी, ठीक है। जैसे कहते नहीं गवर्नमेंट्स प्लानिंग, तो गवर्नमेंट खुद प्लानिंग थोड़े ना करती है, गवर्नमेंट में बैठे हुए लोग प्लानिंग करेंगे। तो इसी तरीके से गवर्नमेंट पॉलिसी थोड़े ना होती है, गवर्नमेंट में बैठे हुए जो लोग होते हैं, जो अथॉरिटी होती है, वो पॉलिसी बनाती है। तो इसीलिए यहाँ पर गवर्नमेंट को पर्सोनिफाइड किया जाता है, और जब पर्सोनिफाइड किया जाता है साथियों तो अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, ही सजेस्टेड टू मी, उसने मुझे सजेस्टेड किया that I should go to the nursery, I should go to the nursery, कि मुझे नर्सरी जाना चाहिए। टू ब्रिंग, लाने के लिए क्या? सम ब्यूटीफुल समर्स फ्लावर्स। बहुत प्यारा कॉन्सेप्ट है, ध्यान से समझना। सम ब्यूटीफुल समर्स फ्लावर्स, देखो सम कुछ, ब्यूटीफुल। अब यहां पर ध्यान से देखना, ठीक है, इतने में सिर्फ समर्स फ्लावर्स, फ्लावर क्या है हमारा? नाउन है। फ्लावर सब ये ऋतुओं के नाम जैसे समर, विंटर, ऑटम, स्प्रिंग, कुछ भी हो, ये भी हमारे नाउन होते हैं। बट यहां पर साथियों जो यूज हो रहा है ये नाउन, वो एज अ एडजेक्टिव यूज हो रहा है। और जब एज एन एडजेक्टिव यूज हो रहा है एक एडजेक्टिव के रूप में, तो एडजेक्टिव के साथ हम कभी भी अपोस्ट्रोफी एस नहीं लगाते। ऐसे नहीं समझो तो दूसरा, हमने आपको एक रूल बताया कि जितने भी हमारे कंपाउंड नाउन होते हैं जो दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर के बने होते हैं, तो कंपाउंड नाउन के अंत में अपोस्ट्रोफी एस लगा करके हम पोजीशन बनाते हैं। तो भाई समर्स फ्लावर्स नहीं होगा साथियों, क्या नहीं होगा? समर्स फ्लावर्स नहीं होगा, बल्कि समर फ्लावर्स का प्रयोग किया जाएगा। इतनी बात समझ में आ गई। मैंने क्या बताया, चाहे किसी भी सीजन का नाम हो, चाहे वो समर सीजन हो, ऑटम सीजन हो, चाहे वो हमारी विंटर सीजन हो या स्प्रिंग सीजन हो, कुछ भी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि इसमें ये जो है ना वो एडजेक्टिव का काम करता है, और एडजेक्टिव में हम कभी भी अपोस्ट्रोफी का यानी कि अपोस्ट्रोफी का साइन लगा करके क्या नहीं कर सकते, पोजीशन या ऑनरशिप स्थापित नहीं कर सकते। उसके लिए हमें किसकी जरूरत होगी, नाउन की जरूरत होगी। तो नाउन के साथ करेंगे, इसके साथ नहीं। अब नाउन हमारा कैसा है ध्यान से देखो, नाउन हमारा दोस्तों कैसा है ध्यान से देखो, कैसा है ये प्लूरल है। और जब ये नाउन हमारा प्लूरल है तो खाली अपॉस्ट्रोफी साइन लगेगा। हम आपको समझा चुके हैं सिंगुलर नाउन के साथ अपॉस्ट्रोफी एस, और ऐसे प्लूरल नाउन जिनका अंत एस या ईएस पर हो रहा है तो उसमें सिर्फ अपॉस्ट्रोफी साइन लगाकर ही पोजीशन बनाया जाता है। क्योंकि पोजीशन हम दो तीन तरीके से बना सकते हैं, एक तो अपॉस्ट्रोफी एस लगा करके पोजीशन, दूसरा बेटा ऑफ लगा कर पोजीशन, और तीसरा खाली अपॉस्ट्रोफी साइन लगा करके पोजीशन। ठीक है ना जी। चलो नेक्स्ट, 28 के बाद 29 नंबर, 29 और 30 दोनों को हम देखेंगे। देखो 29 और 30, यहां से देखिएगा, यहां पे कहा गया he came to his wits end. देखो एक चीज यहां पर हमको समझ में आ गई, wits end when he found that his younger brother had slapped his wife. Okay, हमें यहां पर एरर नजर आ रहा है। क्या नजर आ रहा है? बोले he came to his wits, he came to his wits, मतलब क्या हो गया भैया? सीधी सी बात है, बिट्स अपॉस्ट्रोफी यस लगेगा क्योंकि एट बिट्स एंड होता है, एट वंस बिट्स एंड होता है, जो कि एक ईडियम होता है। क्या होता है? एक ईडियम होता है एट बिट्स एंड। तो ये एक ईडियम है, और जब ये ईडियम है, ईडियम्स है, ओके ईडियम है, तो हमें क्या करना होगा, इसमें अपॉस्ट्रोफी यस लगा करके पोजीशन बनाना पड़ेगा। ठीक है, क्या? अपॉस्ट्रोफी यस लगा करके, एट बिट्स एंड सुना होगा। थर्ड वाला वेन, अब ये देखो भाई, एक ज्वाइंट पोजीशन खूब ध्यान बनाए रखना। ज्वाइंट पोजीशन होता है एक, ज्वाइंट पोजीशन होता है साथियों एक, और एक सेपरेट पोजीशन होता है।
ज्वाइंट होता है, एक सेपरेट पोजीशन होता है, सेपरेट पोजीशन होता है। तो जब बेटा ज्वाइंट पोजीशन होता है, ठीक है, तो लास्ट वाले वर्ड में ही सिर्फ अपोस्ट्रोफी एस लगता है, और जब सेपरेट पोजीशन होता है तो दोनों शब्दों के साथ अपोस्ट्रोफी एस लगता है। ठीक, इतना ध्यान रखना। चलो पहले हम पढ़ते हैं। When Jaya and Shyama came across Jyoti, okay, they caught one another hand and talked for a while. फिलहाल यहाँ पर ज्वाइंट पोजीशन वाली बात नहीं है कुछ भी, ठीक है। यहाँ पर सीधी सीधी सी बात है, आपने दो प्रोनाउन सुने होंगे, ठीक है, रेसिप्रोकल प्रोनाउन जो कि ईच अदर और वन अनदर होते हैं। मैंने क्या बताया, एक नाम लिया रेसिप्रोकल प्रोनाउन का। रेसिप्रोकल प्रोनाउन ईच अदर और वन अनदर दो होते हैं। एक कौन सा होता है साहब, एक ईच अदर होता है और दूसरा दोस्तों हमारा क्या होता है, वन अनदर होता है। इनको हम क्या कहते हैं, रेसिप्रोकल प्रोनाउन कहते हैं। ओके, तो ये दोनों ही जो हमारे रेसिप्रोकल प्रोनाउन के लास्ट में जो अदर वर्ड और अनदर वर्ड लगा है, अगर पोजीशन बनाने को ये दोनों शब्द आ जाएं और इनके साथ किसी को पोजीशन बनाना है, ठीक है, पॉजिटिव केस में इनको दर्शाना है, तो या तो अदर के साथ अपोस्ट्रोफी एस लगाओगे या अनदर के साथ अपोस्ट्रोफी एस लगाओगे। जरा एक मिनट बड़े ध्यान से देखो, इस वाले शब्द में वन अनदर, एक दूसरे का हैंड पकड़े हुए हैं, one another's hands, one another hands, तो क्या ये हैंड्स यहां पर लगेगा या वन अनदर्स या अनदर के पास अपोस्ट्रोफी एस लगेगा? बस इतना मैं पूछना चाह रहा हूं आपसे, क्या सही होगा और क्या गलत होगा। ठीक है, मैंने फिर कहा कि वन अनदर यानी कि वन अनदर्स हैंड होगा, क्या होगा बताओ भाई, समझ में आ गया यहाँ पे? तो वन अनदर्स हैंड। अच्छा एक चीज और है, मैंने इस वाले यस को काटा था, क्या ये वाला यस लगा रहेगा या बना रहेगा? बिल्कुल लगा रहेगा, गलती नहीं कर देना, छोटी सी भी गलती साथियों ना हो हमसे, ठीक है। ये यस हमारा लगा रहेगा क्योंकि एक दूसरे के हाथों को थामा, एक दूसरे के हाथों को, ठीक है। तो one another's hands and talk for a while. चलो आगे देखो, 30 तक मुझे लग रहा है हो गया होगा। नेक्स्ट देखो 31 और 32 नंबर पे, अगर हम 31 और 32 नंबर की बात कर लें तो देखिएगा the former PM of India's, ठीक है, mister PV Narasimha Rao visit to Japan strength the relationship between India and Japan. देखो the former PM of India's mister PV Narasimha Rao, तो देखो दो के साथ डबल अपॉस्ट्रॉफी का प्रयोग कर दिया और मैंने आपको बताया कि डबल अपॉस्ट्रॉफी का प्रयोग कभी नहीं होता। किसका प्रयोग नहीं होता? डबल अपॉस्ट्रॉफी का प्रयोग कभी नहीं होता। और एक रूल मैंने आपके साथ डिस्कस किया था कि जब भी case in apposition, that means एक नाउन होगा और उसी के फ्रेज इन अपोजिशन लगा होगा, यानी कि उसी नाउन के लिए एक शब्द समूह दिया होगा, ठीक है, नाउन एक और इसी के साथ नाउन के साथ में ही केस इन अपोजिशन लगा रहता है। तो देखो यहां पर जो फार्मर पीएम इंडिया के हैं वो कौन है? तो मिस्टर पीवी नरसिम्हा राव। तो ध्यान रखना ऐसी कंडीशन में जो एक के साथ ही अपॉस्ट्रॉफी लगता है और वो किसके साथ लगता है? जो केस इन अपोजिशन में होता है शब्द। तो केस इन अपोजिशन में कौन है? Mister PV Narasimha Rao. तो इस वाले शब्द के साथ अपॉस्ट्रॉफी एस लगेगा। केस इन अपोजिशन अगर आपको नहीं पता है, नाउन और फ्रेज इन अपोजिशन होता है, उसी को हम केस इन अपोजिशन कहते हैं, जो फ्रेज इन अपोजिशन होते हैं, यानी कि पहले <coughs> एक नाउन होगा और उसी की नाउन की विशेषता एक से अधिक शब्दों में बताई जा रही होगी या एक से अधिक शब्द उसी के लिए यूज किए जा रहे होंगे, उसी को केस इन अपोजिशन या फ्रेज इन अपोजिशन कहते हैं। तो ऐसी कोई कंडीशन हो तो जो अपोजिशन में होता है, देखो वो वाला अपोजिशन नहीं, ये दो दो अपोजिशन है, एक OPPO opposition एक ये वाला होता है साथियों, और एक हम और लिख रहे हैं APPOSION, एक अपोजिशन ये वाला होता है, ठीक है, एक अपोजिशन ये होता है, एक अपोजिशन ये होता है। इस वाले अपोजिशन का मतलब होता है तुम मेरे अपोजिट पार्टी के हो, अपोजिशन पार्टी से हो, यानी कि विरोधी। और ए वाला जो अपोजिशन होता है इसका मतलब होता है नियर, यानी कि पास, ठीक है। तो ध्यान बनाए रखना, सिर्फ फर्क कितना है, यहाँ पे ओ लगा होगा और यहाँ पे ए लगा होगा।
ठीक है, तो इतना केस इन अपोजिशन में होगा तो आप अपोस्ट्रोफी पोजीशन किसके साथ, अपोजिशन वाले लास्ट वर्ड के साथ लगाओगे। तो यहां से इंडिया से हटा दो, राउज के पास ये लग जाएगा। ठीक है जी। 31 के बाद हम लोग किस पे चर्चा करेंगे, 32 पे। ठीक है, <clears throat> case in apposition, noun in apposition, ठीक है ना। चलो भैया आगे देखो 32 नंबर। अरे क्या हो रहा है भाई, ओके एक मिनट, चलो आ गए 32 नंबर पे, पढ़ो बढ़िया करके। It was India's past glory, बिल्कुल सही है। देखो इंडियाज पास्ट ग्लोरी एक फ्रेज है और फ्रेज के साथ अगर कोई देश का नाम है तो उसके साथ अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग किया जा सकता है। तो यहाँ पर बिल्कुल सही है, यानी कि 32 वाले में कोई एरर नहीं दे रखा है। 33 पे देख लो, everybody should be careful to fulfil the society's demands. देखो एरर देखते ही आपको दोस्तों पता लगेगा, and thereby show his attachment to it. क्या कहा है इन्होंने, कहा है कि हर किसी को समाज की मांगों को पूरा करने के लिए सावधान रहना चाहिए और इस तरह अपना समाज के प्रति लगाव भी दिखाना चाहिए। ठीक है, तो इसमें उन्होंने क्या बात कही, इसमें एरर कहाँ पे है, 33 नंबर पे आपको फाइंड आउट ये करना है। जैसे आपको एक शब्द दिख रहा होगा दोस्तों, क्या शब्द दिख रहा है, सोसाइटी वर्ड दिख रहा है। क्या शब्द दिख रहा है भाई, सोसाइटी वर्ड दिख रहा है, के साथ अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग किया जाएगा, सोसाइटीज डिमांड, या इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो the demand of society, दोनों तरीके से ये बनाया जा सकता है। और इसके लिए हमने 19 नंबर रूल, 19 नंबर क्वेश्चन में हमने बताया था सोसाइटी डिमांड, ठीक है, पब्लिक डिमांड। तो इसमें जो ये सोसाइटी होता है ना, ये काय का काम करता है, एडजेक्टिव का काम करता है। तो या तो भाई ऐसी कंडीशन में सोसाइटी डिमांड, इनमें क्या करते हैं हम, अपोस्ट्रोफी का प्रयोग नहीं करते, या तो आप क्या करो, एक के साथ अपोस्ट्रोफी लगा सकते हो। किसके साथ, देखो ध्यान से अपने आप से। यार यहाँ पर तो मुझे लगता है सही ही लिखा है, क्योंकि सोसाइटी के साथ भी तो अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग किया जा सकता है, बिल्कुल सही है। ठीक है, दी सोसाइटीज डिमांड्स, यानी कि ये भी सही है, या इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं the demand of the society, यानी कि ये निर्जीव है, और the demand The demand of the society. ठीक, ये दोनों ही सही हैं, आप लिख लीजिए। अगला जाओ, नेक्स्ट। जैसे एक एग्जाम्पल आता है चाइनाज पॉपुलेशन, इंडियाज पॉपुलेशन। तो जो इंडियाज पॉपुलेशन की बात करते हैं तो इसको हम ऐसे भी तो बोल सकते हैं the population of India. उसी तरीके से ये है the societies demands, तो the demand of society भी तो बोल सकते हैं। सही है, कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, आगे 33 के बाद 34 नंबर पे जाओ। 34 नंबर पे एवरीबडीज, बिल्कुल यहां तक सही है, क्योंकि ध्यान बनाए रखिएगा जितने भी हमारे इंडेफिनिट प्रोनाउन होते हैं, एवरीबडी हो, नोबडी हो, ठीक है, या कुछ एनीबडी, नोबडी, समबडी, कुछ भी हो, तो उनके साथ अपोस्ट्रोफी एस इन्हीं लगता है। बिल्कुल, अगर इन शब्दों के साथ, जैसे एवरी बडी वर्ड लिखा हमने तो खाली ये है तो इसके साथ अपोस्ट्रोफी एस सही है, लेकिन अगर इसके साथ इल्स वर्ड भी जुड़ा हुआ है तो हम दोस्तों अब इसके साथ अपोस्ट्रोफी नहीं लगाएंगे, किसके साथ लगाएंगे? इल्स वर्ड के साथ लगाएंगे। ये दोनों रूल ध्यान बनाए रखना। खाली एवरीबॉडी है तो एवरीबॉडी के साथ लगेगा, लेकिन एवरीबॉडी के साथ अगर इल्स वर्ड भी जुड़ा हुआ है तो दोस्तों इल्स के साथ अपोस्ट्रोफी एस लगा करके ऑनरशिप या पोजीशन शो करेंगे। क्लियर है ना दोस्तों? आगे देखो 35 नंबर पे I postponed him going to Delhi tonight. अब पहचानो, यहां पर पहचानो, ठीक है, ये क्या है? मैंने पोस्टपोन कर दिया हिम गोइंग टू जाना। देखो दो चीजें समझना, एक तो आपको पार्टिसिपल, साथियों मैंने क्या लिखा, ये पार्टिसिपल दोस्तों लिखा, और दूसरा एक शब्द और लिख रहे हैं हम लोग, क्या लिख रहे हैं? जेरेंड। तो इन दोनों के बीच में आपको डिफरेंस करना आना चाहिए। पार्टिसिपल भी हमारा जो प्रेजेंट पार्टिसिपल होता है PRESENT, present participle जो होता है वो भी हमारा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में ING लगाने से बन जाता है।
ठीक है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाने से बन जाता है। और जेरेंड भी हमारा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाने से बन जाता है। तो आखिर इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, हम कैसे पहचानेंगे कि भाई यह हमारा पार्टिसिपल है और ये शब्द हमारा जेरेंड है, क्योंकि दोनों ही आईएनजी फॉर्म में होते हैं। तो ध्यान रखना, पार्टिसिपल जो है वो एडजेक्टिव का काम करता है वाक्य में, ठीक है, और पार्टिसिपल के बाद एक नाउन जरूर आएगा मेरे दोस्तों। जैसे मान लो ये गोइंग शब्द है, ठीक है, तो इसके बाद एक नाउन जरूर दे रखा होगा, एक नाउन जरूर दे रखा होगा। और मान लो गोइंग के बाद एक शब्द फिर से गोइंग दे रखा है और इसके बाद सीधे वर्ब दे रखी है, तो समझ लेना ये वाला क्या है, जेरेंड का काम कर रहा है, ये वाला किसका काम कर रहा है, पार्टिसिपल का, क्योंकि पार्टिसिपल एडजेक्टिव का काम करता है, इसीलिए इसको हम वर्बल एडजेक्टिव के नाम से भी जानते हैं। और वाक्य में जो जेरेंड होता है वो नाउन प्लस वर्ब का काम करता है, इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं, जो जेरेंड होता है वो नाउन प्लस वर्ब दोनों का काम करता है। बात क्लियर है? चलो, इसीलिए ये हमारा क्या हो जाता है, वर्बल नाउन होता है। क्या होता है, इसे वर्बल नाउन कहते हैं, वर्बल नाउन, ठीक है। और दूसरी पहचान क्या होती है हिंदी में, ध्यान देना, बहुत ध्यान से समझना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूं, नहीं तो गलती करोगे, अभी कुछ बहुत अच्छा बताने वाला हूं, ठीक है। और हिंदी में जो एडजेक्टिव होता है यानी कि पार्टिसिपल होता है, पार्टिसिपल की जब आप हिंदी निकालोगे तो ता, ती, ते के बाद में हुआ, हुई और हुए का सेंस आएगा, ठीक है। लेकिन जब आप जेरेंड की हिंदी निकालोगे तो जेरेंड में जो सेंस आएगा वो काय का आएगा, ना, नी, ने का सेंस आएगा, ठीक है। किसका सेंस आएगा, ना, नी, ने का सेंस आएगा। जैसे मैंने उसे वहां जाते हुए देखा, तो जाते हुए। मैंने एक मकान को जलते हुए देखा, स्कूल जाते हुए मैंने एक ऊंट देखा। तो यहां पर ऐसा जहां पे ता, ती, ते के बाद हुआ, हुई, हुए आए, वहां पे पार्टिसिपल का यूज होगा। जहां पे ना, नी, ने, जैसे देखना ही विश्वास करना है, टहलना स्वास्थ्य के लिए लाभकारी, जैसे seeing is believing, walking is good for health. समझ गए?
तो ये दोनों के बीच का डिफरेंस है। अब यहां पर समझो, मुझे ये इतनी पूरी थ्योरी आपको इसलिए बताना पड़ी, ऐसी डायरेक्टली बता देता तो शायद आपको समझ नहीं आता, लेकिन अब आप कभी भूलोगे नहीं। मैं समझाता हूं पॉइंट को। यहां पर 35 नंबर में जो आपको दे रखा है, देखो हिम दे रखा है। क्या दे रखा है भैया? हिम। ठीक है, आएगा क्या? बोले सर his आएगा हिम के स्थान पर। मैं ये रफ कर दूं सब, चलो रफ रहने दो, यहां पर ये वाला रफ कर लो, ऊपर वाला। साथियों देखो ध्यान से, हिम है, हिम किसके साथ आएगा? ये क्या है हमारा? जेरेंड है। यहां पर ये क्या है? जेरेंड है। बोले सर आपको कैसे पता लग गया? देख लो भैया। ठीक है, हमने क्या बताया, जब भी गोइंग होगा उसके आगे एक नाउन लगा होगा। देखो यहाँ पे नाउन नहीं लगा है, क्या लगा है? प्रेपोजिशन लगा है। पहली पहचान। दूसरी पहचान क्या है कि अब ये जो जेरेंड होता है वो कभी भी अपने साथ ऑब्जेक्टिव केस नहीं लेता, ये क्या लेता है? पॉजिटिव केस लेता है। तो हिम का पॉजिटिव केस क्या होगा? His. Him का पॉजिटिव केस क्या होगा? हिज। ठीक है, अच्छा हिम किसके साथ आता है? हिम आता है हमेशा पार्टिसिपल के साथ। हिम का प्रयोग कब करोगे? पार्टिसिपल के साथ, यानी कि ऑब्जेक्टिव केस पार्टिसिपल के साथ रखा जाता है और पॉजिटिव केस जेरेंड के साथ। नोटेड पॉइंट है, जहां पर भी नोट्स बना रहे हो वहां पर भाई नोट कर लो। मैंने क्या बताया, हमने कहा पॉजिटिव केस हमेशा किसके साथ यूज होता है? जेरेंड के साथ यूज होता है, और ऑब्जेक्टिव केस का प्रयोग हमेशा किसके साथ होता है? पार्टिसिपल के साथ होता है। ठीक है ना। चलो तो इतना ही एरर था। हिम के स्थान पर क्या हो जाएगा भैया? हिज हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हिज। ठीक है, क्योंकि जेरेंड से पहले हमेशा पॉजिटिव केस का प्रयोग होता है, ना कि ऑब्जेक्टिव केस का। जेरेंड से पहले हमेशा पॉजिटिव केस का प्रयोग होता है, ना कि ऑब्जेक्टिव केस का। ठीक है, अगला 35 के बाद 36 नंबर देखो, 36 और 37। He told her that he had ever seen her with his mind's eye. ओ, मन की आंखों से। क्या कहा गया है? मन की आंखों से। 2 मिनट अच्छा तुम भी देखो कि क्या होगा मन की आंखों से। ये क्या है? उसने उसे बताया कि उसने कभी उसे अपनी मन की आंखों से देखा, ना कि आगे लिखा है। अच्छा इसमें रह गया नो एरर यहाँ पे आना चाहिए, माफ करना, ये नो एरर है ना, वो यहाँ पे लिख लेना। ना कि Business is nobody's business, is nobody's business. ये थोड़ा सा गलत तरीके से प्रिंट हो गया है, मैं फिलहाल शुद्ध करवा देता हूं, ठीक है। तो यहां पर <coughs> देखिएगा, माइंड्स आई होता है, हार्ट्स कंटेंट होता है, या सोल्स साइट होता है, ये सभी इडियोमेटिक फ्रेज हैं। क्या है भैया? इडियोमेटिक फ्रेज हैं, है ना। और जब ये दोस्तों इडियोमेटिक फ्रेज हैं, जब ये दोस्तों इडियोमेटिक फ्रेज हैं, तो इनके साथ अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग किया जा सकता है। कोई एरर है? बिल्कुल कोई एरर नहीं, ठीक है। नोबडी के साथ अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग किया जाता है, बिल्कुल सही बात है, कोई एरर नहीं, दोनों ही सही है। अगला 37 के बाद, सॉरी 37 देखिए, when I arrived at the gate of his house, जब मैं उसके घर के पास आया, I found his locking up to the door, मैंने उसे अपने दरवाजे को बंद करते हुए देखा। सरल सी बात है, देखो अभी हमने पीछे एक कॉन्सेप्ट बताया था, कॉन्सेप्ट ये था कि जब मैं उसके घर के गेट के पास पहुंचा तो मैंने उसे दरवाजे पर ताला लगाते हुए पाया। ये तो सिंपल सी बात पूछी गई, तो ताला लगाते हुए, लॉकिंग अप। और सीधी सी बात यहां पर देख लो, ये लॉकिंग वर्ड है, तो अभी पहले तो आपको ये डिसाइड करना है सर ये जेरेंड है कि ये पार्टिसिपल है, पहले तो हमें ये डिसाइड करना है। हमें तो पता ही नहीं, क्योंकि दोनों का रूप एक जैसा होता है, आईएनजी फॉर्म, जेरेंड में भी आईएनजी लगी होती है और पार्टिसिपल में भी भाई साहब आईएनजी लगी होती है। तो सर कैसे पहचानेंगे? बिल्कुल देखो कैसे पहचानोगे, पहचान तो हम बता चुके हैं ना कि पार्टिसिपल के बाद एक नाउन आएगा, ठीक है भैया। देखो लॉकिंग अप और जेरेंड के बाद एक वर्ब जरूर आती है, पहली चीज। और दूसरी चीज, जेरेंड अपने साथ, दूसरी चीज ध्यान रखो, दूसरी पहचान, जेरेंड हमेशा अपने साथ क्या लेता है? पजेसिव केस लेता है। क्या लेता है भैया? पजेसिव केस लेता है, पजेसिव केस लेता है। और पार्टिसिपल हमेशा अपने साथ ऑब्जेक्टिव केस लेता है। क्या लेता है भैया? ऑब्जेक्टिव केस लेता है। टेबल तो याद होगी ना, प्रोनाउन टेबल आगे पढ़ाएंगे, अभी प्रोनाउन का बहुत काम है, जिसमें हमने प्रोनाउन टेबल में हमें आपको बताना है तीन पर्सन के बारे में जो पर्सनल प्रोनाउन होते हैं, यानी कि first person, second person, third person, उसी में इनको हम पढ़ाएंगे सभी केसेस को, यानी कि subjective case, objective case, पजेसिव केस, पजेसिव केस को दो भागों में, पजेसिव एडजेक्टिव और पजेसिव प्रोनाउन, बढ़िया करके, जैसे I, me, my, mine, myself, we, us, our, ours, our self, है ना, he, him, his, herself, you, you, your, yourself, तो ये सब आपको बताएंगे। दे, देम, there, there, है ना, देम सेल्फ, इटसेल्फ, ये सब चीजें आएंगी। खैर अब ध्यान दो, इसमें ये पार्टिसिपल है दोस्तों, ये लॉकिंग क्या है, पार्टिसिपल है। और पार्टिसिपल अपने आगे क्या, पते की बात है, बस पॉइंट याद रखो, पार्टिसिपल अपने आगे क्या नहीं लेता? बोले सर पजेसिव केस नहीं लेता। क्या लेता है? बोले सर ऑब्जेक्टिव केस लेता है, तो हिज का हिम कर दो। I found him locking up the door. बात क्लियर हो गई कि नहीं हो गई बताओ। हमने क्या बताया, पार्टिसिपल अपने आगे क्या लेता है? आपने कहा पार्टिसिपल ऑब्जेक्टिव केस लेता है। क्या नहीं लेता? बोले सर पजेसिव केस नहीं लेता, ठीक है, और जेरेंड पजेसिव केस लेता है। बात एकदम समझ आनी चाहिए। आगे नेक्स्ट 38 नंबर पे भाई साहब देख लीजिएगा, बोले China, India and China present condition clearly indicate that both the countries will face a lot of problems the coming time. Simple सी बात कही गई है 38 नंबर में, भारत और चीन की वर्तमान जो स्थिति है वो स्पष्ट संकेत देती है कि दोनों देश आने वाले समय में बहुत सारी समस्याओं का सामना करेंगे। ठीक है भैया, बहुत सारी समस्याओं का सामना करेंगे, कुछ ना कुछ तो इसका सोल्यूशन भी होगा। तो यहाँ पर एक चीज हमने आपको बताया था, ज्वाइंट पोजीशन और सेपरेट पोजीशन, है ना। दो भिन्न भिन्न नाउन अगर एंड से जुड़े हों और दोनों को अलग अलग अधिकार किसी व्यक्ति या वस्तु पर हो, तो दोनों नाउन के साथ हम अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग करते हैं, है ना। एक एग्जाम्पल जैसे हम बता देते हैं, जैसे मान लो ये पहले इस सेंटेंस को बाद में समझाएंगे, पहले तुम्हें सरल तरीके से समझा देते हैं। मान लीजिए एक छोटा सा सरल एग्जाम्पल ले लिया हमने, the CM of UP, the CM of UP and The PM of India and the PM of India is in meeting. मान लो मैंने एक छोटा सा एग्जाम्पल लिख लिया, बताओ इसमें क्या दिक्कत है, बताओ इसमें क्या दिक्कत है, कोई एरर है? अभी कोई एरर नहीं, बिल्कुल सही है। लेकिन एरर कब होता? अगर हम ये वर्ब यहां से गायब कर दें। रुक जाओ एक मिनट, ये लो, अब देखो ध्यान से समझना, ये वर्ब हमारी यहां से गायब हो गई। अब बताओ अब कोई एरर है? अब तो देखो एक नाउन, ये कंजक्शन वर्ड और ये दूसरा नाउन, ठीक है, इन दोनों नाउन को जोड़ने का काम कौन कर रहा है? एंड। और एक तीसरे नाउन से यानी कि मीटिंग वर्ड से इसका पोजीशन बनाना है। तो भाई देखो सीएम ऑफ यूपी अलग होंगे और पीएम ऑफ यूपी दो अलग अलग व्यक्ति हो गए, और जब दो अलग अलग व्यक्ति हो गए तो जो पोजीशन है वो सेपरेट हो जाएगा। और हमने बताया जब दो अलग अलग व्यक्ति हो तो दोनों के साथ आपको अपोस्ट्रोफी एस लगाना पड़ेगा। बात इतनी समझिएगा, ठीक है, ठीक इतनी सी बात हमें समझानी थी। और अगर इतने पर भी ना समझे हो तो और समझ लो भैया। हमने कहा मान लो राम्स, एक बहुत छोटा सा एग्जाम्पल दे रहे हैं, राम्स राम एंड, बहुत छोटा सा एग्जाम्पल समझिएगा, मजा आ जाएगा। जल्दबाजी कुछ भी मत करो, जल्दबाजी करोगे यार सीख नहीं पाओगे, लैंग्वेज है, ठीक है, फंक्शनल काम करती है, तो इसलिए इसके फंक्शन को समझना बहुत जरूरी है। Ram and Shyam, Ram and Shyam's wife, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि दो सिंगुलर नाउन, एक और दो, राम और श्याम, और दोनों एंड से जुड़े हुए हैं, अलग अलग हैं, ठीक है। और यहां पर इस वाइफ, तीन नाउन है, एक दो तीन, और इन तीनों का आपस में रिलेशन बताना है, आपस में पोजीशन बताना है कि इन दो नाउन का इनका किस तरीके से इस पर अधिकार है। तो ये वाला शब्द हमको बता रहा है कि राम और श्याम की एक ही पत्नी है, यहां पर एक ही पत्नी है, गड़बड़ हो गई। ये कैसे पॉसिबल हो सकता है कि दो व्यक्तियों की एक पत्नी? हाँ पॉसिबल ये जनरली नहीं होता है, पॉसिबल होने के लिए कुछ इम्पॉसिबल नहीं है, ठीक है। द्रौपदी तो 5 पांडवों की पत्नी थी, ठीक है, तो ऐसा कुछ नहीं, एक्सेप्शन सबका है। मैं तुम्हें आप कॉन्सेप्ट बता रहा हूं कि जब कॉन्सेप्ट हमारा ये कहता है जब दो सिंगुलर नाउन एंड से जुड़े हों और अगर पोजीशन ज्वाइंट पोजीशन है, ज्वाइंट पोजीशन का मतलब दोनों का एक ही वस्तु पे समान अधिकार है, तो लास्ट वाले में अपोस्ट्रोफी एस लगा दो। और तुम्हें लगने लगे यार नहीं जनरली तौर पे ऐसा नहीं होता, तो राम को भी अपोस्ट्रोफी एस लगाना पड़ेगा और श्याम के साथ भी अपोस्ट्रोफी एस लगाना पड़ेगा और आगे वाला शब्द प्लूरल करना पड़ेगा, वाइफ का करना पड़ेगा वाइफ्स, ठीक है। अब इसका मतलब ये हो गया राम की पत्नी अलग है और श्याम की पत्नी अलग है, दो पत्नी दोनों की अलग अलग। बात बस इतना समझाना था। अब बताओ इंडिया अलग है चाइना अलग है, तो जब दोनों का ज्वाइंट पोजीशन है ही नहीं, सेपरेट पोजीशन की बात कर रहा है, तो हमें दोनों के साथ अपोस्ट्रोफी एस लगाना पड़ेगा। India's and China's present condition, India और चाइना की जो प्रेजेंट कंडीशन है उससे स्पष्ट ये इंडिकेट होता है कि दोनों कंट्रीज, देखो समझ में आ गया, इसके साथ नाउन कैसा हो गया, तुरंत प्लूरल हो गया, ठीक। चलो आगे 39 नंबर पे बात करें। बात समझ में आ गई, इंडियाज और चाइनाज प्रेजेंट कंडीशन का प्रयोग होगा। ओके, इंडियाज प्रेजेंट कंडीशन, जिसका मतलब क्या होता है कि इंडियाज प्रेजेंट कंडीशन और China's present condition, India's present condition और चाइनाज प्रेजेंट कंडीशन, ठीक। चलो 38 के बाद 39 नंबर पे, keeping in view the public's demands. हो, पब्लिक के साथ ये बड़ी डिमांडें आती हैं, ठीक है। हमने आपको बताया था चाहे पब्लिक डिमांड हो जाए चाहे कुछ भी हो जाए। क्वेश्चन नंबर 19 देखिएगा, जो प्रीवियस वीडियो थी उसमें हमने एक रूल बताया था कि पब्लिक शब्द के बाद ओपिनियन, डिमांड, लाइफ, कैरियर अगर लगा हो, क्या लगा हो, पब्लिक के बाद, पब्लिक के बाद मान लो ओपिनियन, पब्लिक माइंड, ठीक है, या पब्लिक डिमांड, ये कुछ भी शब्द लगा हो, चाहे ओपिनियन हो, माइंड हो, डिमांड हो, चाहे कुछ भी हो दोस्तों, तो हम क्या करते हैं, इनके साथ अपोस्ट्रोफी एस नहीं लगाते। ठीक है, क्या नहीं लगाते? अपोस्ट्रोफी एस नहीं लगाते। या मान लो लाइफ हो, कैरियर हो, कुछ भी हो, एक और शब्द लिख दें, लिख लो career, public career, public life, public demand, तो इनमें हम अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग नहीं करते। ठीक, चलो तो अब तो आपको समझ में आ गया, पब्लिक्स डिमांड नहीं होगा, पब्लिक डिमांड्स होगा। क्या होगा दोस्तों? पब्लिक्स डिमांड्स के बदले पब्लिक डिमांड्स होगा और लास्ट वाले वर्ड के साथ अपोस्ट्रोफी एस करेंगे। ठीक है, क्योंकि ये कंपाउंड नाउन है और कंपाउंड नाउन में हमेशा ध्यान रखो यहां पे नहीं लगेगा, जो लास्ट वाला वर्ड होता है उसको अपोस्ट्रोफी एस बनाते हैं। तो देखो इसमें भी अभी भी एरर है, यहाँ पे ऐसे, जब ये पहले से ही प्लूरल है और प्लूरल का अपोस्ट्रोफी कैसे बनाओगे, खाली अपोस्ट्रोफी साइन लगा के। अब सही हुआ। ठीक, चलो क्या रूल याद रखना है, फिर से मैं रिपीट करता हूं, पब्लिक के बाद ओपिनियन, माइंड, डिमांड, कैरियर या लाइफ। जैसे public opinion, public mind, public demand, public career, public life, इस तरीके के शब्द हों तो पब्लिक शब्द के साथ हम अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग नहीं करते। ठीक है, क्योंकि ये क्या बन जाते हैं, कंपाउंड नाउन बन जाते हैं और लास्ट वाले वर्ड के साथ डिमांड है, ओपिनियन है, माइंड है, कैरियर है, लाइफ है, इनके साथ अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग करते हैं। अगर ये प्लूरल होते हैं तो खाली अपोस्ट्रोफी एस लगा लेते हैं। चलो साथियों आगे 39 के बाद 40 और 41 पे। His maid servant, देखो यहां पर देखो ये मेड सर्वेंट ये भी हमारा कंपाउंड नाउन है। कंपाउंड नाउन क्या होता है, जो पहले लिख लें तब बताते हैं। कंपाउंड नाउन, कंपाउंड नाउन क्या होता है, जो दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर के एक शब्द का निर्माण करे वो कंपाउंड नाउन होता है। तो देखो मेड सर्वेंट, अच्छा कंपाउंड नाउन का अगर प्लूरल बनाना हो तो मेन वर्ड के साथ हमेशा एस या ईएस लगा करके प्लूरल बनाते हैं, हमने सिखाया आपको। लेकिन अगर हमको पजेशन दिखाना हो, ऑनरशिप दिखानी हो, अधिकार स्थापित करना हो, तो हम कंपाउंड नाउन के लास्ट वाले वर्ड में अंतिम वाले शब्द के साथ अपोस्ट्रोफी एस लगाते हैं। तो यहाँ पे मेड सर्वेंट्स बिहेवियर हो जाएगा, मेड सर्वेंट्स बिहेवियर हो जाएगा दोस्तों। क्या हो जाएगा? मेड सर्वेंट्स बिहेवियर हो जाएगा। ठीक है, तो सर्वेंट के साथ अपोस्ट्रोफी एस लगा दो, his. Okay, चलो अगला देखो, तुम्हें देखने से ही पता लग गया होगा, क्या समझ में आ गया। देखो पहले इस बिल्कुल मेरी तो नजरें बात जैसी समझो भाई, देखते ही पता लग जाता है। These buildings decoration is not as much impressive as it ought to be, जितना होना चाहिए। मतलब ये है इसका कि इन भवन है, ये जो बिल्डिंग है, इनकी जो सजावट है वो उतनी प्रभावशाली नहीं है जितनी प्रभावशाली होनी चाहिए। ठीक है ना भाई, बिल्कुल। देखो these buildings decoration, ये बिल्डिंग क्या है हमारा? नॉन लिविंग बीइंग है। क्या है दोस्तों? Non living being. आपने कहा कि सर नॉन लिविंग बीइंग का नॉन लिविंग, क्या यार रुको एक मिनट, हाँ आपने कहा कि सर जितने हमारे नॉन लिविंग बीइंग होते हैं, क्या नॉन लिविंग बीइंग होते हैं, नॉन लिविंग बीइंग का जो पोजीशन बनाते हैं वो हम ऑफ लगा करके बनाते हैं। कैसे लगा के बनाते हैं? ऑफ लगा करके। जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया था चेयर्स लेग का, चेयर्स लेग यानी कि कुर्सी की टांग। अब देखो ये चेयर भी नॉन लिविंग है और लेग भी, दोनों ही नॉन लिविंग है। तो ऐसी कंडीशन में हमको क्या करना है, ऑफ लगा करके पोजीशन बनाएंगे, the leg of the chair. क्या बोलेंगे, इस वाले शब्द को इधर ले आएंगे, the leg of the chair, ये हो जाएगा ना साथियों। ठीक है, शुद्ध। सेम उसी तरीके से ये भी बिल्डिंग भी तो नॉन लिविंग है, तो हम इसको पोजीशन अपोस्ट्रोफी एस लगा करके नहीं बनाएंगे भैया। कैसे बनाएंगे? The decoration of these buildings, क्या लगाएंगे? The decoration of these buildings. ठीक है, फिर मैं यहां पे लिख देता हूं the decoration of these building, these building, ये सही होगा।
The decoration of these buildings, ठीक है, ऑफ these buildings, okay, ध्यान रखना, बात क्लियर हो गई, ठीक। The decoration of these buildings. 41 के बाद 42 और 43 पे जाइएगा। 42 नंबर पे कहा गया है दिल्लीज वाटर सप्लाई सिस्टम, यानी कि दिल्ली का water supply system is certainly as good as is expected in the capital town. उन्होंने कहा कि दिल्ली की जो वाटर सप्लाई सिस्टम है निश्चित रूप से उतनी ही अच्छी है जितनी अच्छी होने का उम्मीद किया जाता है। सिंपल सी बात है 42 नंबर पे कि जो बिल्डिंग जब भी दोस्तों यहाँ पर जैसे the Delhi's water supply system, तो इसको दो तरीके से बना सकते हो, या तो इसको ऐसे शुद्ध कर लो, देखो ए भी शुद्ध है, ध्यान दीजिएगा क्यों शुद्ध है, क्योंकि यहाँ पर जो दिल्ली है ना वो एक लिविंग बीइंग की तरह काम करेगा। भाई दिल्ली खुद में वाटर सप्लाई सिस्टम नहीं है, जो वाटर सप्लाई सिस्टम में कोई अथॉरिटी होगी, कोई अधिकारी वर्ग होंगे जो वाटर को सप्लाई करते हैं, कोई कर्मचारी गण होंगे। तो जब किसी भी नॉन लिविंग थिंग को लिविंग बीइंग की तरह काम करते हुए दिखाया जाए, यानी कि सजीव मान लिया जाए, तो वहां पर हम अपोस्ट्रोफी एस का भी प्रयोग कर सकते हैं और ऑफ भी लगा सकते हैं, दोनों से। तो इसको चाहे तो ऐसे बना लो, the water supply system of Delhi या दिल्लीज वाटर सप्लाई सिस्टम, दोनों ही सही है, तो इसमें नो एरर। इस पोएट्री में भी भैया नो एरर, क्योंकि जो कवि हो और कविताओं, मान लीजिए कोई भी राइटर है और राइटर के साथ उसकी कोई पोएट्री या कविता है तो उसको भी हम अपोस्ट्रोफी एस लगा करके लिख सकते हैं। तो W.B. Yeats, William Butler Yeats की पोएट्री कविता को बात किया गया है। ठीक, अगला देखो, तो 42 और 43 में नो एरर बिल्कुल सही है। 44 नंबर और देख लो, ठीक है। 44 नंबर में देखो, अच्छा Brutus role in Julius Caesar, तो देखो यहां पे थोड़ा एरर है। क्या एरर है?
जैसे मान लो ये ब्रूटस है, ब्रूटस तो नाम है, तो ब्रूटस रोल थोड़ा ना होगा, ब्रूटस का रोल होगा, ब्रूटस की भूमिका होगी, तो यहाँ पे ये अपॉस्ट्रोफी लग जाएगा, अपॉस्ट्रोफी यस, ब्रूटस। अब ये यस पे ही समाप्त हो रहा है तो खाली अपॉस्ट्रोफी लगा दो, ठीक है। Brutus sis role in Julius Caesar, खाली अपॉस्ट्रोफी साइन लगा दो बस, ठीक है, बाकी सब कुछ बढ़िया सही है। नेक्स्ट 44 के बाद में 45 नंबर देखो। और एक बात बता दूं, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के लिए Telegram Link इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होता है, आप वहां से जाकर के जो है पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। हर एक वीडियो की पीडीएफ हमने Telegram Link में दे रखी है, टेलीग्राम पे दे रखी है। 44 के बाद 45 नंबर देखो, the blind's life. Blind's life का मतलब होता है अंधे का जीवन, is really very miserable because they can not see what happens around them. सीधी सी बात है, उन्होंने ये कहा कि अंधेपन का जो जीवन होता है वास्तव में वो बहुत ज़्यादा कठिन होता है, दयनीय होता है, क्योंकि वो देख नहीं सकते, उनके पास क्या हो रहा है ये सब नहीं समझ पाते। तो इसमें कोई एरर है, ओके, इसमें क्या है, दी ब्लाइंड्स लाइफ के बदले आपको क्या करना होगा, the life of the blind का प्रयोग करना होगा। क्यों करना होगा उसके आगे जो है लॉजिक समझो। ये जो ब्लाइंड वर्ड है ना दोस्तों, ये एडजेक्टिव है। क्या है साथियों? एडजेक्टिव है। देखो हर चीज का ग्रामर में कोई ना कोई तो लॉजिक है, तो ये एडजेक्टिव है। और हमने आपको प्रीवियस वीडियो में समझा चुके हैं, किसी भी एडजेक्टिव के आगे अगर दी लगा दो तो वो एडजेक्टिव हमारा प्लूरल नाउन बन जाता है और काम प्लूरल नाउन की तरह करने लगता है। क्या बन जाता है दोस्तों? प्लूरल नाउन बन जाता है, ठीक है। तो ये तो क्या बन गया, दी एडजेक्टिव, ये तो प्लूरल नाउन बन गया। बोलो, जब ये प्लूरल नाउन बन गया तो इसको हम इस वाले एडजेक्टिव है तो एडजेक्टिव ही, तो इस वाले एडजेक्टिव को अपॉस्ट्रोफी एस से हम बना ही नहीं सकते। हम कैसे बनाएंगे? ऑफ लगा करके बनाएंगे, the life of the blind man, ठीक है। कैसे बनाएंगे? The life of the blind man. कैसे बनाएंगे साथियों? The life of the blind man. Okay, ध्यान रखना।
अगला 46 नंबर पे, he did not know even the name of the scientist who discovered the laws of the earth gravitational force। समझो यहां पर अपने आप समझ आ जाएगा कि वह उस वैज्ञानिक का नाम भी नहीं जानता जिसने खोजा कि पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के laws of the earth's gravitational force, यानी कि पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल का नियम की खोज की। ठीक है, who discovered the laws, किसने गुरुत्वाकर्षण के नियम की खोज की, ठीक है, सिद्धांत की खोज की, वह उसका नाम भी नहीं जानता। तो अब देखो इसमें एरर कहाँ पर है, बिल्कुल साफ दूर से ही दिख रहा है। अगर इतना अच्छा देख लोगे ना तो तुरंत समझ आ जाएगा तुमको। बताओ अर्थ के साथ अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग होगा कि नहीं होगा? The earth's gravitational force कहना पड़ेगा, लॉज ऑफ। भाई देखो अब दो दो नाउन एक साथ नहीं हो सकते ना, दो दो नाउन एक साथ नहीं हो सकते मेरे बच्चे। एक ये नाउन हो गया हमारा और ग्रेविटेशनल फोर्स एक दूसरा नाउन ये हो गया। तो इन दोनों नाउन को जोड़ने के लिए हमें बीच में सेंस बनाने के लिए अपोस्ट्रोफी का तो प्रयोग करना पड़ेगा, और अर्थ यानी कि पृथ्वी, पृथ्वी के साथ हम अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग कर सकते हैं। तो दी अर्थ्स यहाँ पे हमको क्या करना पड़ेगा कि अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग करना पड़ेगा। ठीक है, the earth's gravitational force. 47 number और 48 नंबर दोनों एक साथ देख लो। This blade's edge, okay, is sharper than any other blades. यहां पर समझो, फिर said the sales representative of the company. ये किसने कहा? जो सेल रिप्रेजेंटेटिव था कंपनी का, उसने कहा। तो <clears throat> यहां पर कंपनी के जो बिक्री के प्रतिनिधि ने कहा, अब क्या कहा देखिए, समझ में आया। अच्छा एरर क्या है, पहले मैंने दो जगह सर्किल किया है, आपको दिखाई दे रहा होगा 47 नंबर पे, ठीक है। दोनों में कोई एरर है? कोई भी एरर आपको नजर आ रहा है?
देखो यहां पर देखो, इसमें तो कोई एरर नहीं, अपोस्ट्रोफी यस लगा है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं। यहां पर देखो इसमें ब्लेड एज, तो जो एज है ना ये क्या बताता है, स्पेस को शो करता है। किसको शो करता है? स्पेस को। और टाइम, वेट, वेट और स्पेस बताने वाले शब्दों, रूल लिखवाया है भैया, ये मत कहना कि कुछ बताया नहीं पहले ही practice करा रहे, सब बता चुका हूं एक एक चीज कि टाइम बताने वाले शब्द, वेट बताने वाले शब्द और स्पेस बताने वाले शब्दों के साथ अपॉस्ट्रोफी का प्रयोग किया जाता है। तो ये तो वेट बताने वाला शब्द है, तो इसके साथ अपॉस्ट्रोफी का प्रयोग हुआ है। और जब अपॉस्ट्रोफी एस का प्रयोग हुआ है, इसका मतलब क्या हुआ कि देखो जब यहां पर अपॉस्ट्रोफी साइन का प्रयोग हमने कर लिया तो it means हमें इतना समझ आ गया कि इसमें अब कोई एरर नहीं है, ठीक है, नो एरर। अब 48 नंबर पे देख लीजिएगा, अगर हम 48 नंबर की बात करें तो यहाँ पे देखो मैनी ऑफ क्या लिखा है, खींच लो कुर्सी, मैनी ऑफ the student, बस दो और बचे हैं, इसके बाद क्लास बंद कर रहे हैं। Many of the students may fail. अच्छा इसमें ये देखना है, many of the questions given in this question paper are okay are so difficult that many of the students may fail. अब यहां पर देखो कि आपको इस वाले सेंटेंस में कहीं पर कोई भी एरर नजर आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है। 48 पे एक बार को देख लेना, कोई एरर आ रहा है <clears throat> या नहीं आ रहा है। मैनी ऑफ the questions, देखो मैनी ऑफ the questions का मतलब क्या हुआ, कई सारे प्रश्न नहीं, यहां पर ये है तो यहां का खाली यस हटा दो, यानी कि मैनी ऑफ the question, कई सारे प्रश्न गिवन दिए गए ऑफ this question paper, इस क्वेश्चन पेपर में वो आर सो डिफिकल्ट, बहुत डिफिकल्ट हैं, ठीक है। That many of the students may fail, जिसके कारण बहुत सारे विद्यार्थी फेल हो गए। तो यहां से सिर्फ यस को रिमूव कर दो। 49 पे देख लो, the president of India constitutional power is limitless but it is the PM who is indeed powerful. क्या कहा गया, एक मिनट का समय खुद ले लो और फिर देख लो कि इसमें कहीं पर कोई एरर है।
देखा क्या देखा, कहा गया है कि भारत के राष्ट्रपति संवैधानिक शक्ति असीम है, लेकिन ये पीएम है जो वास्तव में संवैधानिक शक्ति ही है। यानी कि मतलब सिर्फ इतना हो गया मेरे दोस्तों कि the president of India है वो कॉन्स्टिट्यूशनल पावर तो उनके पास है। तो अब यहां से देखो, एक नाउन ये हो गया हमारा और दूसरा नाउन ये हो गया कॉन्स्टिट्यूशनल पावर। अब दोनों नाउन को जोड़ने के लिए बीच में हमें कोई ना कोई तो अपोस्ट्रोफी एस देना ही पड़ेगा। तो the president of India's क्या करना पड़ेगा, India's constitutional power is limitless. ठीक है, चलो नेक्स्ट देखो, 50 और 51 फिनिश, ये लास्ट है आपका। मैनी या मैंस लाइफ, देखो भाई यहां पर ये कोई एरर लग रहा है तुम्हें अपोस्ट्रोफी में? बिल्कुल, मैनी ए के साथ में मैंस लाइफ यानी कि सजीव है और सजीव के साथ अपोस्ट्रोफी एस लगा करके हम पोजीशन बना सकते हैं, नो एरर, इसमें कोई एरर नहीं है। 51 पे देख लो, नोबडीज क्लेम, इसमें भी भाई कोई एरर नहीं। हमने दो शब्द आपको समझाए हैं, दो शब्द कौन कौन से हमने आपको समझाए हैं, वो ये समझाए, अगर नोबडी, एवरीबडी, एवरीवन कुछ भी आ जाए तो अगर यही खाली है तो इसमें अपोस्ट्रोफी एस लग जाएगा। लेकिन अगर मान लो नोबडी के साथ में इल्स वर्ड भी लगा हुआ है, इल्स वर्ड भी लगा हुआ है, तो हम जो अपोस्ट्रोफी एस यानी कि पोजीशन या ऑनरशिप दिखाएंगे वो कहाँ दिखाएंगे, लास्ट वाले शब्द के साथ, ठीक है, इल्स के साथ। और यहाँ पे तो वही तो कंडीशन है, यहाँ पे सिर्फ नोबडी ही तो लिखा है, तो नोबडी के साथ अपोस्ट्रोफी एस यानी कि ये इंडेफिनिट प्रोनाउन है और इसके साथ अपोस्ट्रोफी एस लगा सकते हैं, that means ये बिल्कुल हमारा सही है। तो ये थे आज के 51 क्वेश्चंस, ठीक है। और भाई ये 51 इसलिए रखे हैं क्योंकि बताते हैं कि 11, 21, 51, 101, 501 शुभ गिनती होती है, तो हमने भी अपनी शुभ गिनती करके इसको छोड़ दिया। आज के लिए साथियों इतना ही। जय हिंद, जय भारत।